नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पर। मैं पूनम आपके साथ। कोरोना का जे एन वन वेरिएंट भारत में तेजी से फैल रहा है। पिछले 24 घंटे में देश भर में कोरोना के 640 मामले दर्ज किए गए हैं। एक शख्स की मौत हुई है। हेल्थ मिनिस्ट्री के मुताबिक देश में एक्टिव मामलों की संख्या दो हज़ार नौ सौ सत्तानवे हो गई है। एक दिन पहले यह आंकड़ा दो हज़ार छः सौ उनसत्तर था। स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार अकेले केरल में 2606 एक्टिव मामले हैं। यह देश में सबसे ज़्यादा है। यहाँ 21 दिसंबर को कोरोना के दो सौ पैंसठ नए मामले सामने आए हैं। एक मरीज की मौत भी हुई है। राजस्थान के जयपुर में एक महीने का बच्चा कोरोना पॉजिटिव मिला है। उसका इलाज चल रहा है। कर्नाटक में कोविड के 105, महाराष्ट्र में तिरपन और गुजरात में 32 मामले हैं। यूपी के नोएडा में कई महीनों के बाद एक पॉजिटिव मरीज मिला है। डॉक्टर ने बताया कि चौपन साल का मरीज हाल ही में नेपाल गया था। वह हरियाणा के गुड़गांव में काम करता है। गुजरात में पिछले 24 घंटों में कोरोना के नए 9 मामले सामने आए हैं। इस तरह राज्य में कुल सक्रिय मामलों की संख्या 32 हो गई। अहमदाबाद में गुरुवार को एक ही दिन कोरोना के 6 मरीज सामने आए, जिनमें 4 पुरुष, 2 महिलाएं शामिल हैं। गांधीनगर जिले में गुरुवार को एक 8 साल के बच्चे की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई। उसे होम आइसोलेशन में रखा गया है। ये बच्चा हाल ही में दक्षिण भारत की यात्रा से लौटा है। डब्ल्यू एच ओ के अनुसार कोरोना का नया जे एन वन वेरिएंट अब तक 41 देशों में फैल चुका है। France, America, Britain, Singapore, Canada और स्वीडन में जे एन वन के मामले सबसे ज़्यादा हैं। भारत में नए वेरिएंट के 21 मामले हैं। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।